आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कक्षा दसवीं का इतिहास का अध्याय संख्या एक, यूरोप में राष्ट्रवाद। इस अध्याय से यानी यूरोप में राष्ट्रवाद अध्याय से जितने सारे भी objective question निकलते हैं उनमें से हम 25 महत्वपूर्ण objective question को इस वीडियो में हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें या लाइव क्लास करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और साथ ही मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि यदि आप किसी भी चैप्टर का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप कक्षा दसवीं के किसी भी सब्जेक्ट का किसी भी चैप्टर को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जल्दी से वीडियो देखकर डिस्क्रिप्शन में विजिट करिए, वहां से लिंक पर क्लिक करके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे है। आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? जर्मन राइन राज्य का जो निर्माण है किसने किया था? ऑप्शन ए है लुई अठारहवां, ऑप्शन बी है नेपोलियन बोनापार्ट, ऑप्शन सी है नेपोलियन तृतीय, यानी तीन जो यहाँ पे जो तीन पाई देख रहे हैं, तीन रेखा जो देख रहे हैं तो वे नेपोलियन तृतीय हो गया। और ऑप्शन नंबर डी है बिस्मार्क। तो आपको बताना है कि जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था। तो पहला का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नेपोलियन बोनापार्ट। जर्मन राइन राज्य का निर्माण नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा किया गया था। तो पहला का right answer option number B हो जाएगा। चलिए अब आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके होम स्क्रीन पे है, यहाँ पे देख सकते हैं। आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति कब हुई थी? कहता है क्वेश्चन कि यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति जो हुई थी कब हुई थी? तो इसका right answer option number A हो जाएगा सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति के साथ। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में जब फ्रांस की क्रांति हुई थी तो उसी समय यूरोप में जो है राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति हुई थी। तो दूसरा का right answer option number A हो जाएगा। चलिए अब हमारा तीन नंबर क्वेश्चन है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप काफ़ी परीक्षा में पूछे भी जाते हैं कि यूरोप का जो मरीज है किसे कहा जाता है, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, ये भी बात को ध्यान रखना है आपको, बिकॉज यह जो क्वेश्चन है आपके प्रत्येक वर्ष के एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को अवश्य ही अपने दिमाग में बिठा लें। तो चलिए तीसरा क्वेश्चन है कि यूरोप का मरीज जो है किसे कहा जाता है। तो इसका right answer option number C हो जाएगा, यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। तो तीसरा का right answer option number C हो जाएगा। अब आपका चार नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि मेटरनिख का पतन किस वर्ष हुआ था। मेटरनिख का जो पतन हुआ था किस वर्ष हुआ था? तो आप सभी लोगों को पता है कि मेटरनिख का जो पतन है अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था। आप सभी लोग जानते हैं कि मेटरनिख का पतन जो है अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था, लेकिन परीक्षा में ये नहीं पूछेगा, परीक्षा में जो है आपको डेट दे देगा और उसमें से आपको पूछता है कि अब बताइए कि मेटरनिख का जो पतन है किस वर्ष हुआ था, तो उसमें काफ़ी सारे जो स्टूडेंट होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मेटरनिख का जो पतन हुआ था वो मई 1848 ईस्वी में हुआ था। तो चार का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मेटरनिख का पतन मई 1848 ईस्वी में हुआ था। तो चौथा का right answer option number C हो जाएगा। चलिए अब आपका पाँच नंबर क्वेश्चन है कि फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस के द्वारा की गई थी। कहता है कि फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना, पुनर्स्थापना कहने का मतलब कि दोबारा स्थापना, जिसका दोबारा स्थापना हुआ हो तो उसी को हम लोग पुनर्स्थापना कहते हैं। तो फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा किया गया था? तो पाँच का right answer option number B हो जाएगा बुर्बो वंश। फ्रांस में बुर्बो वंश का जो स्थापना किया गया था, पुनर्स्थापना किया गया था, वो वियना कांग्रेस के द्वारा किया गया था। तो पाँच का right answer option number B हो जाएगा। अब आपका छः नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन, इसे देख लेंगे अच्छे तरीके से। वीवीआई क्वेश्चन है ये, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन सा देश था? कहता है कि जब इटली और जर्मनी का एकीकरण हो रहा था तो उसके जो विरुद्ध में था वो कौन सा देश था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है प्रसा, ऑप्शन बी है रूस, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रिया और ऑप्शन नंबर डी है इंग्लैंड। तो कहता है कि इन चारों देशों में से कौन जो एक देश था इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध में से था। तो छः का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया नहीं चाहता था कि इटली एवं जर्मनी का एकीकरण संपन्न हो। तो छः का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ऑस्ट्रिया। मेरे प्यारे छात्रों, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर करिएगा, उन्हें बताइएगा कि crash education चैनल पे जो है objective question का तैयारी कराया जाता है। तो छः का right answer option number C हो जाएगा। अब हमारा सात नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि मेजनी का जो संबंध था किस संगठन से था। यहाँ पे देखिए मेजनी का जो संबंध था किस संगठन से था। यहाँ पे एक क्वेश्चन दे देता है कि मेजनी का संबंध जो था किस दल से था। तो या तो यहाँ पे दल दे दे या संगठन दे दे, दोनों एक ही बात है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो मेजनी का जो संबंध था किस संगठन से था, तो इसका right answer option number D हो जाएगा कार्बोनरी संगठन से। कार्बोनरी दल से कह सकते हैं, कार्बोनरी संगठन से कह सकते हैं, दोनों एक ही बात है। तो मेजनी का जो संबंध था कार्बोनरी संगठन से था। तो सात का right answer option number D हो जाएगा। चलिए अब आपका आठ नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देख लिया जाए। आठ नंबर क्वेश्चन है कि जालवेरिन एक संस्था थी, किसकी थी?
जालवेरिन एक संस्था थी, ये सही बात है, लेकिन यह जो संस्था थी किन लोगों की थी? ऑप्शन ए है व्यापारियों की, ऑप्शन बी है क्रांतिकारियों की, ऑप्शन सी है बुद्धिजीवियों की और ऑप्शन डी है सामंतों की। तो आपको बताना है कि जालवेरिन जो एक संस्था है वो किसकी है। तो आठ का right answer option number A हो जाएगा व्यापारियों की। जालवेरिन जो है व्यापारियों की संस्था है। तो आठ का right answer option number A हो जाएगा। आठ का right answer option number A हो जाएगा। जालवेरिन जो संस्था है व्यापारियों की संस्था है। चलिए अब आपका नौ नंबर क्वेश्चन है, देख लेंगे। अठारह सौ उनतीस की एंड्रियोनोपुल की संधि किस देश के साथ हुई थी? अठारह सौ उनतीस में एंड्रियोनोपुल की संधि हुई थी। पहला क्वेश्चन आपके पास आएगा कि एंड्रियोनोपुल की संधि कब हुई थी, तो इसका राइट आंसर होगा अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। एंड्रियोनोपुल की संधि अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। ये तो आपका हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे, यहाँ पे इसी प्रश्न में दूसरा क्वेश्चन है कि अठारह सौ उनतीस की एंड्रियोनोपुल की संधि किस देश के साथ हुई थी, जो कि आपका नौ नंबर का वास्तविक क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है हंगरी, ऑप्शन बी है तुर्की, ऑप्शन सी है यूनान और ऑप्शन डी है पोलैंड। तो नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तुर्की। अठारह सौ उनतीस की एंड्रियोनोपुल की जो संधि हुई थी तुर्की के साथ हुआ था, तो नौ का right answer option number B हो जाएगा। अठारह सौ उनतीस ईस्वी के एंड्रियोनोपुल की संधि तुर्की के साथ हुआ था, तो नौ का right answer option number B हो जाएगा। अब चलिए अब हमारा दस नंबर क्वेश्चन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जी। तो दस नंबर क्वेश्चन है कि काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पे नियुक्त किया था? तो इसका right answer option number D हो जाएगा, प्रधानमंत्री के पद पर, पीएम, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं पीएम, इंग्लिश वर्ड में कहते हैं प्राइम मिनिस्टर। तो दस का right answer option number D हो जाएगा, प्रधानमंत्री। काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया था। तो दस का right answer option number D हो जाएगा। अब हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि गैरीबाल्डी जो था पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी, गैरीबाल्डी का नाम आप थ्योरी पार्ट वीडियो में सुने होंगे, तो आपको बताना है कि गैरीबाल्डी जो था पेशे से क्या था। तो गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था, तो ग्यारह का right answer option number A हो जाएगा। गैरीबाल्डी जो था पेशे से नाविक था, ग्यारह का right answer option number A हो जाएगा। अब आपका बारह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन है कि इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत हैं? इटली और जर्मनी जो है वर्तमान में अभी किस महादेश में आते हैं? जैसे भारत जो है एशिया महादेश में आता है, तो उसी प्रकार से पूछ रहा है कि इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश में आते हैं। तो इटली और जर्मनी जो अभी के समय में वर्तमान समय में जो आता है वो यूरोप महादेश में आते हैं। तो बारह का right answer option number B हो जाएगा। इटली और जर्मनी जो हैं वर्तमान में यूरोप महादेश में आते हैं, तो बारह का right answer option number B हो जाएगा। अब हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लेंगे। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था?
रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन जो है किसने किया था? तो रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था। रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था, इसलिए तेरह का right answer option number C हो जाएगा। तेरह का right answer option number C हो जाएगा। रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था। चलिए अब आपका चौदह नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूरोप वासियों के लिए, यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा है? यूरोप वासियों के लिए, यानी कि जो जो देश यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं उन लोगों के लिए किस देश का साहित्य और ज्ञान जो है प्रेरणा स्रोत रहा है? तो चौदह का right answer option number D हो जाएगा यूनान। यूनान जो है कला का, शिक्षा का, संस्कृति का एक प्रमुख केंद्र रह चुका है, ठीक है। तो चौदह का right answer option number D हो जाएगा। यूरोप वासियों के लिए जो है यूनान जो है साहित्य एवं ज्ञान का प्रेरणा स्रोत रहा है। तो चौदह का right answer option number D हो जाएगा। अब हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे है, देख लेंगे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? फ्रैंकफर्ट की जो संधि हुई थी वो कब हुई थी, कितने ईस्वी में हुई थी? तो फ्रैंकफर्ट की संधि अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था। फ्रैंकफर्ट की संधि अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था, यानी पंद्रह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पंद्रह का right answer option number A हो जाएगा। तो चलिए अब हमारा अगला नंबर क्वेश्चन है कि किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण जो है पूरा हुआ था? किस युद्ध के बाद जर्मनी का जो एकीकरण है पूरा हुआ था? तो 16 का right answer option number B हो जाएगा सीडान का युद्ध। सीडान का जब युद्ध हुआ था उसके बाद ही जो है जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ था। तो 16 का right answer option number B हो जाएगा। किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ तो आंसर हो जाएगा सीडान का युद्ध। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? यंग यूरोप, एक होता है यंग इटली और एक होता है यंग यूरोप। तो कहता है कि यंग यूरोप की जो स्थापना है किसने की है? तो इसका right answer option number C हो जाएगा मेजनी। मेजनी यंग यूरोप की जो स्थापना है वो मेजनी के द्वारा किया गया है। तो सत्रह का right answer option number C हो जाएगा, यंग यूरोप की स्थापना मेजनी के द्वारा किया गया है। सत्रह का right answer option number C हो जाएगा। अब हमारा अठारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है कि यंग इटली की स्थापना किसने की? पिछले क्वेश्चन में था कि यंग यूरोप की स्थापना किसने की, इसमें है कि यंग इटली की स्थापना की किसने की। तो या तो पूछ दे आपसे एग्जाम में कि यंग इटली की स्थापना किसने की, या एग्जाम में पूछ दे कि यंग यूरोप की स्थापना किसने की। तो दोनों का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मेजनी ने। यंग यूरोप और यंग इटली की जो स्थापना है मेजनी के द्वारा किया गया था। तो 18 नंबर क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, यंग इटली की स्थापना मेजनी के द्वारा किया गया था। तो 18 का right answer option number B हो जाएगा। अब हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे देख लेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि सिडान का युद्ध कब हुआ था। सिडान का जो युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? सिडान का युद्ध एक होता है सिडोबा का युद्ध, और यहाँ जो पूछ रहा है आपसे वो पूछ रहा है कि सिडान का युद्ध कब हुआ था। तो उन्नीस का right answer option number C हो जाएगा 1870 ईस्वी में। 1870 ईस्वी में सिडान का युद्ध हुआ था। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सिडान का युद्ध 1870 ईस्वी में हुआ था। चलिए आपका 20 नंबर क्वेश्चन है जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है कि सन 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? यानी 1870 ईस्वी में जो फ्रांस और प्रसा के बीच जो युद्ध हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो इसका right answer option number A हो जाएगा सिडान में। आप लोग पढ़े भी होंगे कि सिडान का जो युद्ध हुआ था वो 1870 ईस्वी में हुआ था। तो यही युद्ध के बारे में पूछ रहा था कि सन 1870 ईस्वी में फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था। तो इसका right answer option number A हो जाएगा सिडान में। देखिए इसमें से तीन क्वेश्चन निकल रहा है, ठीक है ना, इसमें से टोटल जो है तीन क्वेश्चन निकल रहा है। पहला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन है कि सन 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था। पहला क्वेश्चन हो गया आपका कि सन 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच बीच युद्ध कहाँ हुआ था। तो इसका right answer option number A हो जाएगा सेडान। अब दूसरा नंबर क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा कि सेडान का युद्ध कब हुआ था, और तीसरा नंबर क्वेश्चन यहाँ पे पूछेगा कि सेडान का युद्ध जो है किसके किसके बीच हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस और प्रसा के बीच सेडान का युद्ध हुआ था, जो कि 1870 ईस्वी में लड़ा गया था। तो 20 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक अवश्य करिएगा, और अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ या किसी भी सब्जेक्ट का अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप किसी भी सब्जेक्ट के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोगों से मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।